आज बनाएंगे दोस्तों एक कटोरी दूध और एक कटोरी बेसन से हेल्दी और टेस्टी रेसिपी। दोस्तों रेसिपी बनाना बहुत ही आसान है और आपकी बिल्कुल कम टाइम में ये रेसिपी बनकर तैयार हो जाएगी। कोई घर पर मेहमान आ जाए तब आप इस रेसिपी को तैयार कर सकते हैं फटाफट से और उन्हें दे सकते हैं। सभी आपकी तारीफ भी करेंगे इस रेसिपी को खाकर। तो चलिए बनाते हैं आज की रेसिपी। रेसिपी शुरू करने से पहले आप सभी को मेरा नमस्कार। दोस्तों यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए बनाते हैं रेसिपी। रेसिपी बनाने के लिए मैंने यहाँ ली है एक कटोरी बेसन। इस तरह से आपने बेसन लेना है। बेसन आपका बारीक हो या मोटा वो चलेगा। तो इस तरीके से आपने लेना है एक कटोरी बेसन और इसको छान कर लेना है। छान कर दोस्तों आप पहले ही ले सकते हैं इसको या फिर कढ़ाई में इस तरह से छान कर डाल सकते हैं। जैसे ही ये छन जाए आपने गैस ऑन कर लेनी है। आपने गैस को सिम रखना है, ज़्यादा तेज आंच नहीं करनी है। सिम गैस पर आपने इसको रोस्ट करना है। जितना अच्छा आपका बेसन भुनेगा उतनी ही अच्छी आपकी रेसिपी बनेगी। इस बात का आपने ध्यान रखना है। इसमें कोई कंजूसी नहीं करनी है भूनने में। दोस्तों ये रेसिपी जो है आज की, हम इसको एक चम्मच घी में बनाएंगे, ज़्यादा घी का यूज़ नहीं करेंगे। बहुत ही बढ़िया रेसिपी बनेगी और आपके बजट में भी आएगी। कोई भी तीज त्योहार हो आप इस रेसिपी को बना सकते हैं। तो बेसन मेरा भुन चुका है, जैसे मैं आपको दिखा रही हूँ। बस तीन से चार मिनट आपको बेसन को भूनने में लगेंगे। जैसे ही ये भुन जाए, इस तरीके से हो जाए, थोड़ा सा कलर चेंज हो जाएगा, ज़्यादा कलर हमने इसका चेंज नहीं करना है। तो बेसन भुन चुका है। अब इसमें डाल लेते हैं चुटकी भर कलर। कलर आप रेड ले सकते हैं, ऑरेंज ले सकते हैं, कोई भी कलर ले सकते हैं। मैंने यहाँ पर रेड ऑरेंज जो कलर मिलता है वो लिया है चुटकी भर और इसको मिक्स कर देते हैं। मिक्स करने के बाद दोस्तों, क्योंकि हम इस रेसिपी को सिर्फ एक चम्मच घी से बनाएंगे तो हमें कुछ ना कुछ तो चाहिए ही होगा इसमें। तो इसमें डाल लेते हैं चार चम्मच हम मलाई के डालेंगे। ये वही मलाई है जो दूध पर आ जाती है, जैसे हम दूध को उबाल देकर रख लेते हैं तो उस पर जो मलाई आ जाती है वो हम ले रहे हैं। चार चम्मच आपने डालनी है मलाई को और इसको मिक्स कर देना है। थोड़ा सा मिक्स कर दे। मिक्स करने के बाद दोस्तों अच्छे से अभी मिक्स हुआ नहीं, मैं आपको अभी बताती हूँ कि कैसे आपने इसको मिक्स करना है। एक कटोरी इसमें ले लेते हैं Milk Powder. Milk Powder भी आप जो भी आपके पास हो वो ले सकते हैं। एक कटोरी ले लें या फिर आधी भी ले सकते हैं या पौनी सी ले सकते हैं। मेरी ये एक कटोरी से थोड़े से कम है Milk Powder, वो इसमें डाल लेते हैं। और इसमें डालेंगे कोकोनट बुरादा, ये Desiccated Coconut Powder है वो डाल लेते हैं। इसमें आधी कटोरी मैंने Desiccated Coconut Powder लिया है। और इसमें डालेंगे आधी कटोरी ही Sugar powder. ये मेजरमेंट लेना है बस आपने। मैं एक ही कटोरी से माप कर आपको दिखा रही हूँ। सारी चीज़ें मैंने एक ही कटोरी से ली हैं। तो आपने इन सारी चीज़ों को मिक्स करना है। यहाँ पर दोस्तों अगर आपको मिक्स करते हुए थोड़ी सी दिक्कत हो, क्योंकि थोड़ा सा टाइम लगेगा यहाँ पर एक्स्ट्रा मिक्स करने में, तो आपने एक काम करना है इसको अच्छे से बनाने के लिए। अब फटाफट से बनाने के लिए आपने क्या करना है, मिक्सी जार लेना है और मिक्सी जार में इसको बस एक दो मिनट के लिए चला दे इस पाउडर को डालकर। तो देखिए इसको भी छान कर ले लेते हैं। मैंने ये मिक्सी में डालकर चला लिया था, बहुत ही अच्छा सा पाउडर मेरा तैयार हो गया है। देखिए बहुत बढ़िया, बिल्कुल कम टाइम में आपकी ये रेसिपी बन जाएगी। इतना फाइन पाउडर बन गया है मिक्सी में चलाकर। आप चाहें तो इसको थोड़ा सा टाइम लगाकर चम्मच से भी मुलायम सा बना सकते हैं। जब आपने इसका पाउडर बनाना है, यानी इसको मैश करना है अच्छे से, तब आपने गैस को बंद कर देना है। अब ये पाउडर अच्छे से बन गया है, गैस ऑन कर देते हैं। अब भी आपने सीम गैस ही करके रखनी है। तो अब डालेंगे दोस्तों इसमें एक कटोरी दूध, यानी जितना हमारा बेसन था बस उतना ही आप दूध ले लें। दूध को आप थोड़ा थोड़ा करके डालें और इसको मिलाते रहें इस तरीके से। वैसे तो दोस्तों हम इसमें आधी कटोरी दूध भी ले सकते हैं, बस मैं एक कटोरी ले रही हूँ ताकि इसका टेस्ट और थोड़ा सा बढ़कर आए। तो इस तरह से मैंने सारा दूध डाल लिया है और इसको मिक्स करना है। सिम गैस पर ही इसको पकाते रहें। दोस्तों फ्लेवर को बढ़ाने के लिए आप इसमें इलायची पाउडर भी यूज कर सकते हैं। देखिए इसको सिम गैस पर चलाते रहें तो इस तरह से ये थोड़ा टाइट सा होने लगेगा। अब दोस्तों इसमें इसका थोड़ा सा टेस्ट बढ़ाने के लिए इसमें डालते हैं एक चम्मच देसी घी। बस और घी हम इसमें यूज नहीं कर रहे, बस इतना ही घी आपका लगेगा और स्वाद इतना आएगा इस रेसिपी का कि आप उंगलियों तक चाट जाओगे। तो दोस्तों आपने इसको सिम गैस पर ही इसको टाइट सा बनाना है। देखिए इस तरह से टाइट हो जाएगा तब तक आप इसको बनाते रहें। बस तैयार है हमारी रेसिपी। अब क्या करना है, आपने कर देनी है गैस बंद और इसको या तो कढ़ाई में ही फैला कर रख दें इस तरीके से, या फिर आप इसे एक प्लेट में निकाल लें, जैसे मैं निकाल रही हूँ। बस ऐसे आपने निकाल लेना है ताकि ये फटाफट से ठंडा हो जाए और फटाफट से हमारी रेसिपी तैयार हो जाए। तो देखिए दो मिनट भी नहीं लगेंगे आपके इसको ठंडा होते हुए। ज्यादा ठंडा नहीं होना चाहिए, थोड़ा सा हल्का सा गर्म रहना चाहिए। अब आपने क्या करना है, हाथ पर लगा लेते हैं घी। वैसे तो बिना घी लगाए भी ये बन जाएगी आपकी रेसिपी, लेकिन अगर आप घी लगाकर बनाएंगे तो बहुत बढ़िया सुंदर तरीके से आपको दिखाई देगी। तो इस तरह से दोस्तों आपने लेना है पोर्शन और इसको ऐसे करते हुए इसके पेड़े से बना लेने हैं। आप चाहें तो कोई भी शेप दे सकते हैं, मैं यहाँ पर इस तरह की शेप इसको दे रही हूँ। तो लीजिए दोस्तों एक और मैं आपको बनाकर दिखा देती हूँ। और इसको रख लेते हैं कागज़ वाली प्लेट में, जैसे कि मार्केट से मिलते हैं बने बनाए पेड़े, जैसे कि हलवाई की दुकान पर मिलते हैं, बस वैसे ही हमने इनको रेडी करना है। तो देखिए दोस्तों सारे पेड़े मेरे बनकर रेडी हैं। अब इसको गार्निश कर लेते हैं। गार्निश या तो आप बादाम की कतरन से कर लें, या फिर मैं ले रही हूँ यहाँ पर पिस्ता इस तरह से काट कर और इन पर लगा देते हैं सारों पे। देखिए कितने सुंदर बने हैं हमारे आज के पेड़े, खाने में मस्त और देखने में लाजवाब। तो देखिए आप भी इस तरह से बना सकते हैं। कभी भी छोटी मोटी भूख लग रही हो, मीठा खाने का मन करता है हमारा कभी कभी, तब आप इस तरह की रेसिपी घर में बनाकर रख सकते हैं। हेल्दी भी है क्योंकि ये बेसन से बनी है और टेस्टी भी है।
मीठा आप कम ज़्यादा कर सकते हैं अपने हिसाब से, वैसे उतना मीठा बहुत है, ज़्यादा मीठा नहीं करेंगे इसको, बिल्कुल कम मीठे में आज की रेसिपी हमने बनाई है। तो इस तरीके से दोस्तों आप घर में बना सकते हैं, बच्चों को बहुत पसंद आएगी और जिन लोगों के दांत नहीं होते वो भी इसको आसानी से खा सकते हैं। तो अब इसको डिब्बे में भी डाल लेते हैं। इसको पूरी हलवाई जैसी बनाने के लिए मेरे पास पड़ा था डिब्बा, तो मैंने इसमें डाल ली है। आप भी डाल सकते हैं या फिर प्लेट में डालकर रख सकते हैं। तो लग रही है ना कमाल की रेसिपी, देखने में ऐसा लग रहा है जैसे हम अभी मार्केट से लेकर आए हैं। तो दोस्तों कब बना रहे हैं आप इस तरह की रेसिपी, हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर बताना। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट रेसिपी के साथ। तब तक धन्यवाद।